सोलन के औद्योगिक क्षेत्र परवाणु में इन दिनों डायरिया का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। मरीज उपचार के लिए लगातार अस्पताल में पहुंच रहे हैं। आपको बता दें, परवाणु में अब तक करीब दो सौ पचास लोग डायरिया से ग्रसित हो चुके हैं, जिसको लेकर स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है। जहां अस्पताल में भर्ती मरीजों का उपचार किया जा रहा है, तो वहीं फील्ड में लोगों को अब जागरूक करने के लिए आशा वर्करों की ड्यूटी लगाई गई है। C M O Solan doctor Rajan Uppal ने बताया कि लगातार जिले के परवाणु में पेट दर्द, उल्टी दस्त से पीड़ित मरीज अस्पताल में पहुंच रहे हैं। ऐसे में लगातार इन लोगों को स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है।
विभाग जो है इसके लिए पूरा सतर्क है। अभी हमारा जो परवाणु वाला क्षेत्र है उसमें दो चार दिन से थोड़े डायरिया के केसेस आने शुरू हुए हैं, जिसमें कि पेट दर्द हो रहा है और टॉयलेट बार बार जाना पड़ रहा है। उसके लिए हमने एहतियात बरत ली है, सबको आई ई सी कर दिया है, मेडिसिन वगैरह प्रॉपर बांट दिए हैं और ऐसा कोई पेशेंट सीरियस नहीं हुआ है। थो, थोड़े से पेशेंट एडमिट हुए थे, पर वो तो मतलब दिन में उपचार के बाद वो छुट्टी उनको दे दी गई है, वो बिल्कुल ठीक है।
अब क्या सावधानियां विभाग ने बरती है?
सावधानियां हमें ये जो लग रहा है ये पानी पे जा रहा है, पानी के सैंपल्स भी लिए हैं, पर कई जगह जो वहाँ के ढाबे और वो हमने देखे हैं उनमें पानी सप्लाई हिमुडा से नहीं हो रहा है, वो टैंकर्स से आ रहा है। तो अब टैंकर्स के सैंपल्स वगैरह का भी किया जाए।
लोगों से क्या अपील करेंगे?
लोगों से यही अपील करते हैं कि आपको हमेशा घर का खाना, ताज़ा खाना, फ्रिज की चीज़ नहीं खानी और अपना शौच के बाद भी हाथ धोने हैं, खाने के बाद भी हाथ धोने हैं और दिन में तीन चार बार अपना हाथ जरूर धोएं।
वहीं डी सी सोलन ने कहा कि इस विषय में स्वास्थ्य विभाग को दिशा निर्देश दिए गए हैं तथा लोगों को जागरूक करने के लिए आशा वर्करों की ड्यूटी लगा दी गई है। इसी के साथ पानी के सैंपल भी लिफ्ट किए जा रहे हैं और परवाणु क्षेत्र में टैंकरों के माध्यम से भी पानी सप्लाई की जा रही है।
पिछले दो तीन दिनों से परवाणु में कुछ डायरिया के केसेस रिपोर्ट हुए हैं। वहाँ पर स्वास्थ्य विभाग आवश्यक कार्रवाई कर रहा है। जहाँ तक मेरी जानकारी है वो उसका जो मुख्य कारण है वो दूषित पानी की वजह से है और इस बारे में जो हमारे सहायक आयुक्त हैं उन्होंने सभी संबंधित विभागों से बैठक की है और ये निष्कर्ष निकला है उसमें कि जो ज़्यादातर पानी है वो टैंकर के माध्यम से सप्लाई किया जा रहा है और वो पता नहीं कहाँ से उसके सोर्सेज है वो अभी क्लियर नहीं है कि कहाँ से वो पानी लेके आते हैं और इसकी वजह से ये मुख्य कारण लगता है कि ये डायरिया के केसेस हुए हैं। इस बारे में आवश्यक दिशा निर्देश दिए जा चुके हैं। अब हमने जो आदेश दिए कि हम प्रत्येक टैंकर को चिन्हित करेंगे और कहाँ से वो पानी लिफ्ट करेंगे, एक वो भी सोर्सेज आइडेंटिफाई करेंगे और सर्टिफाई करेंगे ताकि दूषित जल लोगों को वितरित ना हो।
सर, दिन में करीब डेढ़ सौ के आसपास मामले आ रहे हैं, तो स्वास्थ्य विभाग को कोई हिदायतें दी गई है कि इसकी स्थिति अब कंट्रोल में है कि आउट ऑफ कंट्रोल?
नहीं, स्वास्थ्य विभाग लगातार काम कर रहा है और जो इनके फील्ड पर आशा वर्कर्स है वो फील्ड में जा रही है, लोगों को अवेयर करा रहे हैं कि उबाल कर पानी को पिए और दूषित पानी को पीने से बचे और जो आवश्यक दवाइयाँ हैं वो भी वितरित की जा रही हैं।
पंजाब केसरी टीवी के लिए सोलन से नरेश पाल की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा Instagram page Himachal dot Kesari.